नमस्कार बच्चों, तो आज हम लोग देखने वाले हैं H C Verma chapter number eight question number six का सॉल्यूशन। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोला है बेटा, a particle moves from a point, और ये दे दिया है आई कैप जे कैप के फॉर्म में, इनिशियल पॉइंट दे दिया जहाँ से ये स्टार्ट करता है। तो एक लोकेशन हो गया, मैं कोऑर्डिनेट फॉर्म में भी लिख सकता हूँ इस तरह से, है ना, कि एक पॉइंट है और एक्स में आप आई कैप लगा दो, वाई में आप क्या लगा दो, जे कैप। तो ये वही दिया, इनिशियल पॉइंट दे दिया। To another point, another point कितना दे दिया है, थ्री कॉमा टू, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं थ्री एंड टू, ठीक है। During which a certain force, force की वैल्यू भी दे दिया है कि फोर्स कितना लग रहा है। तो ये पार्टिकल यहाँ से यहाँ जा रहा है, अब ये कोई ज़रूरी नहीं कि स्ट्रेट पाथ नहीं जाए, कैसे भी जा रहा हो। और इस पर जो फोर्स लग रहा है वो कितना लग रहा है, एक्स डायरेक्शन के अलॉन्ग फाइव न्यूटन का लग रहा है एंड वाई डायरेक्शन के अलॉन्ग भी फाइव न्यूटन का फोर्स लग रहा है। तो आपसे क्या पूछा गया है, find the work done by the force on the particle during the displacement. तो ये तो हम लोग डायरेक्टली क्या करेंगे, वर्क डन को एफ डॉट एस करके निकाल लेंगे, ये तो बेसिक सा फॉर्मूला है, है ना। तो वर्क डन इक्वल टू, चूँकि फोर्स कांस्टेंट दिया हुआ है ना, इसलिए हम लोग लगा सकते हैं। देखिए आप, एक्स कंपोनेंट भी कांस्टेंट है, वाई कंपोनेंट भी कांस्टेंट है। तो जब जब फोर्स कांस्टेंट होगा यहाँ पे, तो हम लोग यहाँ पे ये वाला फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, five i cap plus five j cap, ये हो गया फोर्स। और displacement, तो displacement आप देख सकते हैं ये इनिशियल और फाइनल यहाँ से यहाँ, तो displacement जो होगा वो कितना होगा, डी वेक्टर आप निकाल सकते हैं। डी वेक्टर क्या होता है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ये जो होगा डी वेक्टर है ना, shortest distance. This d vector क्या होता है, final position vector minus initial position vector. तो फाइनल पोजीशन वेक्टर कितना दिया हुआ है, three i cap plus two j cap. तो three i cap plus two j cap final position vector minus क्या लिखोगे आप, initial is what, two i cap plus three j cap. तो ये आपका आ जाएगा निकल कर displacement वेक्टर जो है वो आ जाएगा, थ्री में से टू गया तो वन एंड टू में से थ्री गया तो माइनस वन, तो माइनस जे कैप, है ना। मतलब displacement वेक्टर जो यहाँ पे आ गया कितना, i cap minus j cap, ठीक है। एस को ही हम लोग क्या बोल रहे हैं, displacement वेक्टर, है ना। तो W equal to कितना आ जाएगा, यहाँ पे आप आई को आई के साथ मल्टीप्लाई करो तो प्लस फाइव, जे को जे के साथ, डॉट प्रोडक्ट में ऐसे ही करते हैं ना, तो माइनस कितना हो जाएगा five and that is equal to क्या हो जाएगा, जीरो। तो वर्क डन जो हो जाएगा वो आपका कितना हो जाएगा, जीरो जूल। तो चलिए ये था क्वेश्चन नंबर सिक्स का सॉल्यूशन। फिर मिलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन के साथ।